Diagnostic criteria for pica. So जब कोई क्लाइंट हमारे पास आएगा तो how we will go to diagnose that child with pica disorder, उसके लिए हमें देखना है कि डी एस एम फाइव का जो क्राइटेरिया है वो इसके बारे में क्या है। So we will go to the D S M five criteria और उसमें जो ए है that is the criteria A, उसके अंदर क्या है कि जो परसिस्टेंट ईटिंग है यानी कंटिन्यूस ईटिंग है non nutritive non food substance की, ठीक है, यानी ऐसा फूड जिसके अंदर कोई न्यूट्रिशनल वैल्यू नहीं है, वो कम अज़ कम जो बच्चा है वो एक महीने से उसको ले रहा हो और कंटिन्यूस ले रहा हो, ठीक। उसके बाद आपने बी क्राइटेरिया आपने देखना है, वो क्या है कि जो वो फूड ले रहा है, जो वो सब्सटेंस ले रहा है, वो उसके डेवलपमेंटल लेवल के रेफरेंस में जो है वो क्या है, एबनॉर्मल है, वो इनअप्रोप्रिएट है, वो नॉर्मल बिहेवियर नहीं है। यानी अगर बाकी बच्चों के साथ आप कंपेयर करेंगे तो अगर एक बच्चा जो है वो सॉइल ले रहा है तो ये ज़रूरी नहीं है कि जो बाकी दस बच्चे हैं वो भी सॉइल ले रहे हैं। अगर तो वो सॉइल ले रहे होंगे तो डेफिनेटली वो एक नॉर्मल बिहेवियर हो जाएगा, लेकिन अगर वो सॉइल नहीं ले रहे तो उस वक्त ये नॉन नॉर्मेटिव बिहेवियर होता है और इनअप्रोप्रिएट बिहेवियर जो है इसे कंसिडर किया जाता है। इसी तरह जो क्राइटेरिया सी है वो ये है कि जो भी आपका इस किस्म का ईटिंग बिहेवियर है वो किसी भी सिचुएशन में कल्चरली या सोशली अप्रूव्ड ना हो और ना ही सपोर्ट हो रहा हो। जिस तरह बहुत से कल्चर में बहुत से ऐसी चीज़ें हैं जो कि कॉमनली यूज़ की जाती हैं जिनकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है वो ज़ीरो होती है, ठीक है। जिस तरह हमने बात की कि जो सेंट्रल जॉर्जिया है वहाँ पे जो डर्ट है वो डर्ट ईटिंग इज़ कॉमन, उनकी मदर्स के अंदर ये कॉमन होता है और उसी को देख के जो बच्चे हैं वो भी वही डर्ट जो है वाइट डर्ट उसको यूज़ करते हैं। तो अगर तो ये कल्चरली सपोर्टिंग है तो फिर तो definitely it is the normal pattern, लेकिन अगर ये कल्चरली सपोर्टेड नहीं है तो फिर ये जो है ये प्रॉब्लम है, ठीक है। उसके बाद डी क्राइटेरिया जो है उसमें आप देखेंगे तो आपको पता ये चलेगा कि कोई भी दूसरा मेंटल डिसऑर्डर जिस तरह इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंटल डिले या ऑटिज़म जो है वो वाली कंडीशन जो है वो उस बच्चे के अंदर मौजूद ना हो, एज़ वेल एज़ कोई भी मेडिकल कंडीशन जो है वो भी एग्जिस्ट ना करी हो अगर केस जो है वो एडल्ट का है। जैसे फीमेल्स को प्रेगनेंसी में usually they have reported to eat different things, ठीक है।
तो इसमें आपने जब उसको डायग्नोज करना है तो पहली चीज़ जो आपने ख्याल रखना है that is the time limit, कि वन मंथ टाइम लिमिट है और जो फूड इनटेक है वो कौन सा है, वो ऐसा सब्सटेंस है जिसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है वो ज़ीरो है या वो एबसेंट है, ठीक है। और इसके साथ साथ आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो बच्चा है वो डेवलपमेंटल डिले उसमें ना हो, यानी कोई इंटेलेक्चुअल डेफिशिएंसी ना हो उसके अंदर, या उसके अंदर ऑटिज़म का जो डिसऑर्डर है वो एग्जिस्ट ना कर रहा हो। Thank you.